रावण के जन्स्थान बिसरक गाउं में आम लोग आज के लोग क्या कुछ सोचते हैं, क्या मानते हैं, क्या उनके दिल में चल रहा है, ये हम लोग जानते हैं, इस वक्त बिसरक गाउं के कई सारे लोग हमारे साथ मौझूद हैं, पेड़ के नीचे बैठ कर हम लोग बात करन सबसे पहले शुरुवाद यंग बच्चों से करते हैं क्या नाम है आपका हर्शित हर्शित पूरा देश आज दशेरा मना रहा है पुतला दहन किया जाता है रावण का यहां पर आप लोग उनकी पूजा करते हैं क्या कुछ मन में चलता है जब उनका पुतला दहन होते हुए आप देखते हैं। मुझे तो लगता है कि पुतला जलाना ही नीच चाहिए, हर बार, हर साल जलाया जाता है, जब आपको लगता ही है वो एक बार मर गया है, तो उसे बार-बार क्यों जलाते हैं। आपका क्या नाम है? दूरूव। आप कौन सी क्लास में? हैं आपके स्कूल में जितने बच्चे हैं वो लोग सभी दशारा मनाते हैं या थे इस तरीके से पुठला दहन होता है रावन की हम लोग पूजा करते हैं हम लोग नहीं करते हैं उसको कैसे एक्स्पलेइन अब ती प्रेते बुरा लबता है कि लोग पुदला दहन करते हैं रावन आपके लिए कौन है अर्पुर बुश्टे दादा पुझा दादा है आपके लिए यह वाज आती है, दिखाई देता है, बड़ा-बड़ा पुतला बनाया जाता है, तो मन में क्या चलता है? बुर लगता है ऐसी चीजे में कि, होँ याइत. आपको क्या नाम है? मेरा नाम है वन्सि colonial गी. वन्स, आपको क्या लगता है, आप भी ए स्कूल में हो? आपके दोस्त जो हैं वो रावण का पुतला देहन जब होता है वो देखने के लिए मेला जाते होंगे बच्छे जलाते हैं बना के तो गल्ट है ना करने नी चाहिए है क्यों कि बुराई पर अच्छाई की जीत के रूप में मनाया जाता है तो बुराई के रूप में रावण को मना जाता है आपके लिए रावण कॉन है आपके परिवार में कोई जलाता है जाते हैं बच्चे जूले उले जूलने पर वो जब रावन जलता है वहाँ पर कोई नहीं जाता है तब आप वहाँ पर नहीं रहते हैं आपका नाम से अभिशेक तीवारी अभिशेक जी क्या कुछ आप कहेंगे कब से आपके हाँ पर यह माननेता है कि बिल्कुल रावन नहीं जला जाता है जी देखिए यह तो बहुत पुराने समय से चल रहा है कि रावन कोई इस गाउं को भांजा माना जाता था था ठीक है तो निहाल है रावन का और यह माना जा को बार-बार जलाना वो भी एक ब्राहमट समाज के इंसान को यह चीज गलत है वह ब्राहमट नी कोई भी हो एक बार जो मर गया जला दिया गया उसको बार-बार नहीं जलाना चाहिए हाँ अगर बात बुराई और अच्छाई की है तो वहां तक मान्यता मुझे समझ में आती है लेकिन इस तरह की चीज़े मुझे गलत लगती है कुछ महिलाओं से भी हम लोग बात करते हैं अम्मा आपने कई साल इस गाओं में गुजा रहे हैं हम immediate अच्छा आपर बाहर करना आ कि अब देखती हैं कि बाँकी सारे देश में आपके आस पास भी जितने लोग हैं बाकी जगा हैं उन सब जगा जिसके आप पूझा कर रहे हैं रावन की उनका पुतला देहन किया जाता है उनको जलाया जाता है आपके मन में उस वक्त क्या चलता है। इसना चाहिए यह कि आपे वजा है कि राम लीला नहीं होती है रामलीला internet कब मानने हैं तो उसके घर में कुछ अपशगून हो जाता यह Juice एक फिर राम लिला हुई तो उसमें परेशान नहीं आगी जब से राम लिला नहीं होती लेकिन भगवान राम को क्या यहां पर पूजा जाता है जितनी मंदिर में तस्वीर रखी हैं सब को पूजा जाता है सम्में जादा मानता इस रावन की सबसे आपके लिए अगर कहें कि विद्वान जो हैं वो रावन को ही माना जाता है सबसे जादा पूजा उनी की की जाती है आज के दिन दसारा के दिन भोत वो होती है का आज हमारे हंसी में दाग नहीं लगना चाहिए जब एक फिर दाग लगा तो उसमें अगनी नहीं लगनी चाहिए लेकिन ये एक तरीके से प्रथा पूरे देश के बन गई है कि रावण का मतलब नकारातमक्ता रावण का मतलब शैतान रक्षस जब इस तरह के बातें आपके भगवान के लिए कही जारी हैं तो क्या लग रहे हैं कि क्या आप लम्भे समय तक अपने भगवान को बचाने में कामियाब रह पाएंगे यह यह वात है जो आप बता रहें पूरा विश्वास है आपका नाम सर्व प्रदीप सर्मा है आप कितने सालों से इस गाउं में रह रहे हैं हमारा जनमिस्तली हल्दवानी गाम है बिजरक के दो किलो मेंटर आगे पड़ता हल्दोनी वहा कि एक उच्च कोटी के ब्रह्मन माने जाते हैं उनका थोड़ा नकारत मकता देखो यह माना जाता है कि हर आदमी से गलती होती है पर उस गलती को इस तरीके से लिया जाए जो आदमी एक बार चला गया उसको और बार बार पतलो फूक कर हम लोगों में इस तीर का रोस रहता यह लगातार कहा जाता है कि जो रावण के काम थे वो गलत है उसको किस तरीके से आप जवाब देते हैं देखो रावन के काम गलत नहीं थे रामन एक विद्वान ब्रहमन था जिसको चारों वेदों को मुझवानी आता उसने उसका क्या था उसका थोड़ा गवंड था उसक उस चीज़ का देखो है कि चलो वो ठीक है पर इस तरीके से लोगों को पुतला जलाना बार बार पुतला जलाना उससे क्या कुछ नहीं यह तो गला था तो इन लोगों को आप कैसे ग्यान देते हैं इन बच्चों को ग्यान देते हैं है अज हमपनों और कि चलो होस का बताया मुझे ऋपल dba ग्यारवजे से चालू होता है जी पूजा होती है वो इसके बाद परसाद वित्रन भी होता है जी क्या नाम है आपका मानवी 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 आप जानते हो यह जो तस्वीर है यह जो है रावन कौन थे आप जानते हो बीटा क्या नाम है आपका युकसर मा आज क्या है आपको पता है आज तो देखिए आपने तस्वीरे देखिए बिसरक गाओं की जहांपर रावन की पूजा की जाती है अराधना की जाती है जिनके लिए रावन विद्वान है क्योंकि यह रावन का ही गाओं है यहाँ पर रावण का जन्म हुआ था उनके पिताजी का जन्म हुआ था और मेरे पीछे जो मंदिर दिख रहा है आपको यह रावण का खास तोर पर मंदिर बनाया गया है जो हाँ पर भगवान शिव की भी मूर्ती है शिवलिंग भी है और यह माननेता है कि सबसे बड़े अगर कोई थे भगवान शिव के तो वो रावड थे और अब उनी के साथ में ये जो मंदिर है इसकी खुबसूर्ती रावड की अलग-अलग तरह की जो स्टैचूज हैं जो मूर्तियां हैं वो बनाकर की गई है कैमेर पसिल सुनील के साथ अजातिका सेंग एबीपी न्यूज नएड़ा